Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes channel. आज मैं आपके साथ golgappe के पानी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसे हम दो तरह से बनाएंगे, खट्टा पानी और मीठा पानी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम 100 ग्राम इमली ले रहे हैं। इसे इस पतीली में डाल देंगे और साथ ही हम इसमें डालेंगे 2 कप पानी और इसे गैस पर रख देंगे एक उबाला आने के लिए। थोड़ा सा हिला लेंगे इसे। ये देखिए इसमें एक उबाला आ चुका है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ढक देंगे ताकि इमली अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। उसके बाद हम इसका पल्प यूज़ करेंगे। अब हम खट्टा और मीठा दोनों पानी में यूज़ करने के लिए एक मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक पैन में दो बड़े चम्मच जीरा डालेंगे, दो बड़े चम्मच ही सौंफ डालेंगे और दस साबुत काली मिर्च डालेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। हमें इसे तब तक भूनना है जब तक इसमें हल्की सी खुशबू आने लगे। तकरीबन दो से तीन मिनट ही लगे हैं और ये अच्छे से भुन गया है, इसमें बढ़िया सी खुशबू आ रही है। तो अब हम इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसे दरदरा पीस लेंगे। आप चाहें तो इसके लिए मोटर पेसल का भी यूज़ कर सकते हैं। बस आप ध्यान रखें कि इसका हमें पाउडर नहीं बनाना है। और ये देखिए हमने इसे दरदरा पीस लिया है। दरदरी कुटी हुई सौंफ और जीरे का जो टेस्ट है वो golgappe के पानी में बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम इसे इस बॉल में निकाल लेंगे। और अब ये इमली का पानी भी ठंडा हो गया है। हमने हाथ अच्छे से साफ़ कर लिए हैं और अब हम इसे अच्छे से मसल देंगे, यानी इमली का पल्प जो है वो सारा पानी में आ जाएगा, जो भी खट्टापन है और जो इसके छिलके हैं वो अलग हो जाएंगे। और अब हम इसे छान लेंगे और इसे इस तरह से अच्छे से इसका सारा जो पल्प है वो हम अलग कर लेंगे सारा पानी में, और जो छिलके हैं वो अलग हो जाएंगे। और ये देखिए सारा इमली का पानी हमने इस बॉल में कर लिया है। और अब हम सबसे पहले खट्टा और तीखा पानी तैयार करेंगे, यानी जो कि धनिया और पुदीना से तैयार होता है। इसके लिए हमने यहाँ पर एक कटोरी पुदीना लिया है और एक कटोरी ही धनिया लिया है, साथ ही दो हरी मिर्च ली हैं और एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है। इन सबको ग्राइंडर जार में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी आपको जितनी ज़रूरत लगे उतना डालें, क्योंकि इसमें पानी हमें बाद में डालना ही है। और ये देखिए हमने इसको पीस लिया है और अब हम इसे छान लेंगे। ये ऑप्शन है, अगर आप चाहें तो इसे बिना छाने भी golgappe का पानी बना सकते हैं। और अब हम ग्राइंडर जार में भी आधा कप पानी डालेंगे और इसे इसमें अच्छे से छान लेंगे ताकि जो भी उसमें ये चटनी लगी हुई है धनिया पुदीना की वो सारी इसमें आ जाएगी। और इस तरह से चम्मच से दबाते हुए हम इसका सारा जो सत है या जो सारा पल्प है, सारे फ्लेवर्स हैं वो निकाल लेंगे। और अब इस धनिया पुदीना के पानी में हम एक चौथाई कप इमली का पानी डालेंगे जो हमने सबसे पहले तैयार किया था।
बहुत ही बढ़िया खट्टापन आएगा इससे। एक छोटी चम्मच काला नमक डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच सफ़ेद या सादा नमक डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। और अब हम एक कटोरी में एक चुटकी हींग डालेंगे। साथ ही इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि हींग इसमें अच्छे से घुल जाएगी। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। साथ ही दो चम्मच हींग वाला पानी डाल देंगे अब हम इसमें। और एक चम्मच भरकर ये सौंफ और जीरे का पाउडर डाल देंगे जो हमने भूनकर तैयार किया था। एक कप पानी डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप नमक और मिर्च वगैरह टेस्ट कर सकते हैं और अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही अब हम इसमें एक चौथाई कप बूंदी डाल देंगे। ये रायते की बूंदी होती है और अगर आप इसकी रेसिपी चाहते हैं तो इसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। और ये हमारा golgappe का खट्टा, तीखा, चटपटा पानी बनकर तैयार है। और अब हम इसके लिए मीठा पानी तैयार करेंगे। मीठा पानी तैयार करने के लिए ये जो इमली का बचा हुआ पानी था वो हम इस पैन में डाल देंगे। साथ ही डालेंगे 100 ग्राम गुड़। अगर कप से नापें तो ये आधा कप है। आप गुड़ की जगह चीनी भी यूज़ कर सकते हैं और इसे गर्म करेंगे जब तक इसमें गुड़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर डाल देंगे। देगी मिर्च से बहुत ज़्यादा तीखापन नहीं आता, लेकिन इसमें कलर बहुत अच्छा आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं कलर जो है पानी का कितना बढ़िया हो चुका है लाल रंग का। और साथ ही देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे इस बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच काला नमक, एक छोटी चम्मच चाट मसाला, एक छोटी चम्मच अदरक का पाउडर या जिसे जिंजर पाउडर या सौंठ भी कहा जाता है, दो चम्मच हींग का पानी डालेंगे, एक बड़ा चम्मच सौंफ और जीरे का पाउडर डालेंगे जो भून कर रखा था हमने, और एक चम्मच खरबूजे के बीज डाल देंगे। ये ऑप्शनल है लेकिन ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं और टेस्ट भी अच्छा आता है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच सादा नमक डाल देंगे और एक कप पानी डाल देंगे। एक चौथाई कप रायते की बूंदी डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लीजिए हमारा खट्टा, मीठा और तीखा पानी बनकर तैयार है। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और अगर आप इसे स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप इसे आइस ट्रे में डालकर आइस क्यूब्स की तरह जमा भी सकते हो या फिर इसे फ्रिज में भी स्टोर करके तीन से चार दिन के लिए रख सकते हो। बस आप इसमें रायते की बूंदी तभी डालें जब आप इसे सर्व करना चाहते हैं। तो लीजिए golgappe का पानी बनकर तैयार है और मैंने इसे सर्व किया है घर पर ही बने हुए गोलगप्पे के साथ।
और गोलगप्पे भी हमारे बहुत क्रिस्पी बने हैं। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।